तो आइए आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि राष्ट्रीय पोषण माह अभियान के अंतर्गत आप सभी anganwadi sevika बहनों को अपना user id और password अगर प्राप्त नहीं हुआ है तो वो user id और password कैसे आप लोगों को प्राप्त करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। जैसे कि आप सभी को मालूम ही होगा कि राष्ट्रीय पोषण माह 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर के बीच आयोजित की जा रही है। इसको लेकर icds विभाग के द्वारा सभी राज्यों में जो है इसका लेटर भेज दिया गया है। जैसा कि आप सभी को बता दें कि इस राष्ट्रीय पोषण माह के दौरान आप लोगों को कुछ विषय दिए जाएंगे। उन विषयों के तहत आप लोगों को राष्ट्रीय पोषण माह के डैशबोर्ड पे आप लोगों को सारी गतिविधियों को अपलोड करना है। जो विषय दिए गए हैं, अलग-अलग विषय हैं और अलग-अलग गतिविधियां हैं, वो सारे गतिविधियों को आप लोगों को अपने स्तर से राष्ट्रीय पोषण माह के डैशबोर्ड पे अपलोड करना है। तो उसके लिए आप लोगों को user id और password कैसे प्रोवाइड होगा वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। जैसे कि इस बार जो राष्ट्रीय पोषण माह आयोजित किया जा रहा है, इसको लेकर जो विषय हैं यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कितने विषय रहने वाले हैं और कैसे आप लोगों को जो इन विषयों के तहत जो गतिविधियां हैं वो ऐड करनी है। यहाँ पर देख सकते हैं पहला विषय दिया गया है एनीमिया, दूसरा वृद्धि निगरानी, तीसरा पूरक पोषाहार, चौथा पोषण भी पढ़ाई भी, पांचवा सेवाओं की गुणवत्ता, छठा पर्यावरण दिवस, सातवां पोषण को प्रभावित करने वाले क्षेत्र और आठवां सामूहिक जागरूकता आधारित गतिविधियाँ। तो ये टोटल 8 विषय हैं। इन आठों विषयों में आप लोगों को अलग-अलग गतिविधियां जो है वो देखने को मिलेगी। पोषण माह के डैशबोर्ड पे वहाँ पे सारी गतिविधियों को डेली वहाँ पे अपडेट किया जाएगा और उन गतिविधियों को आप लोग वहाँ से अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, उपरोक्त थीम आधारित गतिविधियों को सभी विभाग के समन्वय से कराते हुए पत्र के साथ संलग्न user id एवं password के द्वारा जन आंदोलन डैशबोर्ड पर प्रतिदिन की गतिविधियों को प्रविष्ट किया जाना है, जिसके आधार पर जिला एवं परियोजना के रैंकिंग निर्धारित किया जाता है। जैसे कि आप लोग इस डैशबोर्ड पे जो जो भी गतिविधियों को ऐड करेंगी उस गतिविधियों के अनुसार आपका जो परियोजना है वो किस रैंक पे जाएगा वो आप लोगों के कार्य के अनुसार वहाँ पे निर्धारित किया जाएगा। तो आप लोग जितना हो सके आप अपने परियोजना के नाम को आगे लाइए और अपने स्तर से यहाँ पे जो भी गतिविधियाँ दी जाएंगी उसको आप लोग अपलोड डेली ज़रूर करें। अब आइए हम बात करते हैं कि आप लोगों को यहाँ पे user id password कैसे मिलेगा। तो आइए अब हम आप लोगों को user id और password के बारे में बताते हैं कि आपका user id और password कैसे रहने वाला है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जन आंदोलन डैशबोर्ड user id और password, यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट का नाम दिया गया है, प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है और ब्लॉक लेवल यहाँ पे जो है कि यूज़र नेम दिया गया है। आपको मैं बता दूं कि जो आप लोगों का user id रहेगा वही आपका password भी रहेगा। तो जो आप लोग user id use कर रहे थे पिछले वर्ष, मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि यहाँ पे अभी आप देख पाएंगे कि पिछले वर्ष से यहाँ पे जो है user id नया यहाँ पे देखने को मिला है। तो आप लोगों को अगर इस प्रकार से जो नया user id दिया गया है तो नया user id को आप लोग यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप लोगों को इस प्रकार से user id अगर नहीं प्राप्त हुआ होगा तो आप लोग पिछले वर्ष वाला जो user id है, जैसे कि छोटा एम छोटा ओ और छोटा डब्लू एंड सी डी, ठीक है। उसके बाद माइनस के बाद जो आप लोगों का यूनिक कोड है, जैसे कि एक से लेके दस तक का जो यूनिक कोड होता है उसमें से आप लोगों को एक से लेके सात तक ही यूनिक कोड को यूज़ करना है। जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ठीक है। इस प्रकार से आप लोगों को सात अंकों का ही शुरू का जो यूनिक कोड है उसको यूज़ करना है और जो आप लोगों का user id रहेगा वही आप लोगों का सेम password भी रहेगा। इसमें कहीं पे भी आप लोगों को स्पेस नहीं देना है, छोटा एम लिखना है, छोटा ओ, छोटा डब्लू एंड सी डी, यहाँ पे माइनस का चिन्ह रहेगा। और जो आप लोगों का यूनिक कोड होगा उस यूनिक कोड का जो सेवन डिजिट का शुरू का नंबर है वो आप लोगों को user id में लिख लेना है और password भी आप लोगों को सेम लिख लेना है। अगर इस प्रकार से आप लोगों को user ID, block level user ID अगर आप लोगों को नहीं मिला है तो आप लोग वो पुराने वाले user id और password को यूज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं जो इस डिस्ट्रिक्ट के लिए जो नया user id दिया गया है यहाँ पे एम ओ आई बी माइनस और सात अंकों का जो यूनिक कोड है वो यहाँ पे ब्लॉक लेवल पे इस ज़िले के लिए यूनिक कोड दिया गया है। तो इस प्रकार से अगर आप लोगों को ब्लॉक लेवल user id मिला हुआ है तो ये user id लिखेंगे और जो ये user id रहेगा वही आपका password भी रहेगा। तो इस प्रकार से आप लोग अपना user id और password डाल के पोषण माह के जन आंदोलन डैशबोर्ड पे जो भी गतिविधियां इस वर्ष आप लोगों को दी जाएगी उन गतिविधियों को आप लोग अपलोड जरूर करें। अगर आप लोग फोटो और वीडियो भी कैप्चर करते हैं तो उसको भी आप लोग वहां पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों को अलग से एक वीडियो लेकर आऊँगा कि किस प्रकार से आप लोगों को कैसे राष्ट्रीय पोषण माह के जन आंदोलन पे जो भी गतिविधियां हैं उसको अपलोड करनी है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन जरूर सेलेक्ट कीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को अन्य anganwadi बहनों तक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।